शुरुआत तो काफ़ी डिफरेंट था। जनरल पब्लिक जैसे मैं भी होली सेलिब्रेट करना चाहती थी और मैं भी कलर्स काफ़ी ज़्यादा खेलती थी। तो ऑल ऑफ सडन मुझे ध्यान में आया कि मैं एक्टिंग करती हूँ, नेक्स्ट डे मुझे काफ़ी दिक्कत होता है, मीटिंग्स नहीं कर पाती हूँ। तो मुझे लगा अगर मुझे नाच गाना करना है और होली सेलिब्रेट करना ही है तो मैं कुछ डिफरेंट करूँ। और मेरे दिमाग में स्ट्राइक किया कि नहीं, हल्दी, चंदन, मुल्तानी मिट्टी, ये जो स्किन को रिफ़्रेश भी कर सकते हैं, तो ऐसे प्रोडक्ट को लेके मैं होली का त्यौहार करूं। तो इनिशियली तो मुझे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुआ कि पब्लिक को समझाने में सबसे ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम हुआ। फिर उसके बाद जब मैं ये डोर टू डोर कैंपेन की, लोगों के पास गई और लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया। जब प्रोडक्ट उनके सामने मिला, जब बोलते थे तो लोग समझ नहीं पाते थे, जब हम लोगों ने इवेंट किया और प्रोडक्ट उनके सामने रखा गया तभी लोग खेले और बहुत इंजॉय किया और सबने कहा कि यार ये बहुत अच्छी चीज़ है और इसे हम नेक्स्ट डे यूज़ करेंगे, डेफिनेटली होली में करेंगे। काफ़ी ज़्यादा लोग इसको अप्रिशिएट भी किए, काफ़ी ज़्यादा लोग इसमें इन्वॉल्व होके इसको नेक्स्ट डे खेलने भी लगे, क्योंकि ये होली से वन डे पहले होता था। और सबसे बड़ी बात है, इसको अप्रिशिएट किया गया उन जगहों पे जहाँ पे जिन बच्चों के पास कोई नहीं है, जो विजुअली चैलेंज्ड है, पार्शियली ब्लाइंड है, ऑर्फनेज में हो गया, तो इन बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया, क्योंकि जो कलर्स देख नहीं पाते हैं वो छू पाते हैं, महसूस कर पाते हैं, उसके फ्रेगरेंस को महसूस करके जान पाते हैं कि हम हल्दी से खेल रहे हैं या चंदन से खेल रहे हैं या टमाटर पेस्ट से खेल रहे हैं। तो ये सबसे बड़ी बात थी लोगों तक पहुंचाने के लिए और लोगों ने इसको काफ़ी अच्छे से एक्सेप्ट किया उड़ीसा में। और अभी टाइम है इसको ऑल ओवर इंडिया हम डोर टू डोर हर घर पे ये प्रोडक्ट पहुंचे और लोग इसी से ही अपना होली का त्यौहार सेलिब्रेट करें।
स्वप्ना जी, लास्टली होली आने वाली है, क्या विश करना चाहेंगे हमारी ऑडियंस जो आपको देख रही है?
सबको बोलूँगी play Holi but safe Holi, herbal Holi, because Covid का टाइम है, काफ़ी ज़्यादा हम लोगों ने ख़राब सिचुएशन फेस किया है। तो मैं सभी को बोलूँगी कि हर्बल वे से हर्बल होली खेलिए और इन्जॉय कीजिए।
करण जी, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे और क्या विश करना चाहेंगे हम?
Happy Holi, have a safe Holi. Safe खेलिए, हर्बल प्रोडक्ट का यूज़ करिए और लिमिटेड रहिए, बहुत ज़्यादा एक्सपोजर मत करिए। कोविड का समय है, मास्क गवर्नमेंट भी कह रही है कि जब तक अभी हमारे डोजेज वैक्सीन्स आ गई हैं, लेकिन अभी भी बहुत टाइम लगेगा, तो सेफ खेलिए, सिक्योर खेलिए, लेकिन हर्बल प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ करिए क्योंकि ये स्किन के लिए अच्छा है।
Thank you so much, thank you so much.